ज़ाविया। आइए देखें कि एक ज़ाविया होता क्या है। हम पहले से ही जानते हैं कि शुआ क्या है, इसलिए जब दो शुआएं एक नुक्ते पर मिलती हैं तो वो एक ज़ाविया बनाती हैं। इसलिए एक ज़ाविया ऐसा होता है जिसमें आपके पास एक नुक्ता और उस नुक्ते से शुरू होने वाली दो शुआएं होती हैं। एक सालिम शक्ल एक ज़ाविया बनाती है, इसे यहाँ जाहिर किया गया है। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि जिस नुक्ते से दोनों शुआएं शुरू हो रही हैं वो नुक्ता बी है और इसे रास कहा जाता है। यहाँ दो शुआएं बी ए और बी सी हैं और इन्हें ज़ाविये के अज़ला कहा जाता है। जब हम किसी ज़ाविये को जाहिर करना चाहते हैं तो ये एक अलामत है जो एक ज़ाविये को जाहिर करने के लिए होता है। अब इस ज़ाविये को या तो मैं ए बी सी कह सकती हूँ या सी बी ए। इसका मतलब ये है जब हम किसी ज़ाविये का नाम रखना चाहते हैं तो उसका रास हमेशा दरमियाँ में आता है। एक ज़ाविया को बनाने के मुख्तलिफ तरीके हैं। ज़ाविये को इस तरह बनाया जा सकता है या इस तरह हो सकता है या फिर ये ऐसा भी हो सकता है जहां दोनों अजला की लंबाई मसावी ना हो, एक जिला दूसरे से छोटा हो। अब अगर मैं दो ज़ावियों का मवाजना करना चाहूं तो मैं ये कैसे कर सकती हूँ? मेरे पास ये दो ज़ाविये हैं। जब मैं इन ज़ावियों पर नजर डालती हूँ, मैं देख सकती हूँ कि पहला ज़ाविया दूसरे ज़ाविये से बड़ा है। मैं ये कैसे कह सकती हूँ? क्योंकि पहले ज़ाविये के अजला ज्यादा फैले हुए हैं, दूसरे ज़ाविये की बनिस्बत ज्यादा खुला हुआ है। ये कहना बहुत आसान है क्योंकि हम ये फर्क देख सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ये फर्क बहुत छोटा होता है और उसको आंखों के जरिए देखकर कहना मुश्किल होता है कि कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा। सबसे अच्छा तरीका यही है कि किसी ज़ाविये की पैमाइश करके इसकी पैमाइश बताइए। अब हम ये देखेंगे कि एक ज़ाविये की पैमाइश कैसे करते हैं। एक इकाई जो ज़ावियों की पैमाइश करने के लिए इस्तेमाल की जाती है उसे डिग्री कहा जाता है और ये डिग्री को जाहिर करने की अलामत है। और ज़ाविये की पैमाइश करने के लिए जिस चीज़ का इस्तेमाल हम करते हैं उसे चांदा कहा जाता है। इसलिए चांदी का इस्तेमाल करके हम ज़ाविये की पैमाइश करते हैं और हम कह सकते हैं कि ज़ाविया 50 डिग्री का है या 120 डिग्री या फिर 180 डिग्री का है।
तो आइए इस चांदे को देखें। इसके निचले हिस्से पर एक खत है, जिसे बुनियादी खत कहा जाता है, और इस बुनियादी खत के वस्त में एक मरकजी नुक्ता है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो पैमाने हैं। एक अंदरूनी पैमाना है जो सिफर के दाएं जानिब से शुरू होता है और ये बाएं जानिब जाता है, सिफर से 180 तक। और बैरूनी पैमाना चांदे पर सबसे बैरूनी जानिब होता है, जो बाएं हाथ की तरफ सिफर से शुरू होता है और दाएं जानिब 180 डिग्री तक जाता है। मान लीजिए कि मैं इस ज़ाविये की पैमाइश करके देखना चाहती हूँ कि ये कितने डिग्री का है। अब ये मैं कैसे कर सकती हूँ? मैं अपना चांदा लेकर इस ज़ाविये पर रख सकती हूँ। इसे मैं कैसे रखूं? मैं इसे इस तरह रखूंगी कि मरकज रास पर आता है और बुनियादी खत ज़ाविये के एक ज़िले पर। जब मैं इसे इस तरह रखती हूँ तो अब मैं अंदरूनी पैमाने पर देख सकती हूँ कि ज़ाविये का दूसरा ज़िला 60 पर है। इसका मतलब है इस ज़ाविये की पैमाइश 60 डिग्री है। अब क्या होगा अगर मेरा ज़ाविया कुछ इस तरह हो?
अगर इसे मुखालिफ सिम्त में सामना करना पड़े?
मैं अब भी मरकज रास पर और बुनियादी खत को ज़ाविये के किसी एक ज़िले पर रखूंगी, लेकिन इस मामले में मेरे लिए बैरूनी पैमाने का इस्तेमाल करके ज़ाविये की पैमाइश करना ज़्यादा आसान होगा। तो इस तरह से आप चांदी की मदद से ज़ाविये की पैमाइश कर सकते हैं।